अस्सलाम वालेकुम, आज मैं आपके साथ शेयर करने जा रही हूँ आलू वड़े की रेसिपी। आप बटाटा वड़ा भी बोल सकते हो। ये शाम की चाय के साथ एकदम परफेक्ट है। आप इसको बनाकर देखना, बहुत टेस्टी भी बनते हैं। चलिए फिर बनाना शुरू करते हैं। इसको बनाने के लिए जो चीज़ें चाहिए हमें, चार बड़े साइज़ के मैंने आलू को बॉईल कर दिया था। फिर इसके बाद हाथों से ही मैंने इसको एकदम अच्छे से मैश कर लिया है। डेढ़ कप के करीब मैंने ये बेसन लिया हुआ है। आधी चम्मच राई, आधी चम्मच ज़ीरा, दस से पंद्रह करी पत्ता, अदरक, लहसुन और तीन से चार हरी मिर्ची को इस तरह मैंने कूट लिया था। बारीक कटी हुई हरी धनिया, एक चम्मच नमक, आधी चम्मच हल्दी पाउडर, तीन से चार बारीक कटी हुई हरी मिर्ची। सबसे पहले हम बेसन का घोल तैयार करेंगे। अब बेसन के अंदर हम आधी चम्मच हल्दी पाउडर डालेंगे। थोड़ा थोड़ा पानी डालकर इसका गाढ़ा घोल तैयार करना है। पानी को हम थोड़ा थोड़ा ही डालेंगे, पूरा एक साथ नहीं डालेंगे। अच्छे से मिक्स करेंगे। मैं नमक स्टार्टिंग में डालना भूल गई थी, इसलिए आधी चम्मच मैंने अभी डाल लिया। आप हल्दी के साथ ही डाल देना। देखिए इस तरीके से गाढ़ा घोल मैंने तैयार कर लिया। अब चलते हैं तड़के की तरफ। अब एक पैन में तेल गरम करेंगे। तेल जैसे ही गरम हो जाए इसके अंदर पहले हम राई डालेंगे, फिर इसके बाद ज़ीरा और करी पत्ता डालेंगे, फिर अदरक लहसुन का कूटा हुआ पेस्ट डालेंगे और अच्छे से एक से दो मिनट के लिए हमें भून लेना है। अब बारीक कटी हुई हरी मिर्ची डालेंगे, आधी चम्मच हल्दी पाउडर डालेंगे, आधी चम्मच नमक डालेंगे। थोड़ा सा पानी डालकर मसाले को एकदम अच्छे से भून लेना है। मसाले को मैंने एक मिनट के लिए एकदम अच्छे से भून लिया। अब इसके अंदर हम मैश किया हुआ आलू डालेंगे, अच्छे से मिक्स करेंगे। एक दो मिनट के लिए मैंने इसको भी एकदम अच्छे से भून लिया। अब इसके अंदर बारीक कटी हुई हरी धनिया डालेंगे, अच्छे से मिक्स करेंगे। ये देखिए मैंने एकदम अच्छे से मिक्स कर लिया। अब इसे निकाल लेंगे हम। अब ठंडा होने के लिए रख देंगे साइड में। ये देखिए ठंडा हो चुका है। अब इसके हम वड़े तैयार करेंगे। तो थोड़े से मैंने आलू को लेकर इस तरह हथेली के बीच में रखकर थोड़ा सा हल्का सा प्रेस कर लिया है। ये बन गई है। अब दूसरी भी इसी तरीके से बना लेना है। इस तरीके से सारे वड़ों को तैयार कर लेना है। आप चाहे तो गोल भी बना सकते हो। देखिए इस तरीके से मैंने बना लिए हैं। अब चलते हैं फ्राई करने की तरफ। बेसन के अंदर मैंने चुटकी भर baking soda डाला और थोड़ा सा पानी अच्छे से मिक्स करेंगे।
अब एक कढ़ाई में तेल गरम करेंगे। तेल जैसे ही गरम हो जाए, इसके अंदर हम वड़ों को लेकर बेसन के ऊपर चारों तरफ से कोट कर लेंगे और फ्राई करेंगे। हमें इसे गोल्डन ब्राउन हो जाने तक एकदम अच्छे से फ्राई कर लेना है। ये देखिए, मैंने सारे वड़े को तेल में डाल दिया। अब इसे पलट लेंगे। बहुत टेस्टी बनते हैं और बहुत जल्दी भी बन जाते हैं। एक बार ज़रूर ट्राई करना इस रेसिपी को। अब पलट लेंगे एकदम अच्छे से और इसे गोल्डन ब्राउन हो जाने तक अच्छे से फ्राई कर लेंगे। ये देखिए, मैंने गोल्डन ब्राउन हो जाने तक एकदम अच्छे से फ्राई कर लिया। अब इसे निकाल लेंगे। देखिए कितने क्रिस्पी लग रहे हैं ऊपर से। एक बार ज़रूर ट्राई करना इस रेसिपी को। इस तरीके से मैंने सारे वड़ों को फ्राई कर लिया है। अब इसे हम सर्व करेंगे। अगर ये आज की रेसिपी अच्छी लगी हो तो प्लीज़ मेरे चैनल को लाइक करें, शेयर करें, सब्सक्राइब करें। Thank you for watching.